निर्विया मामले सी बड़ी ख़बर आपको पता देए फासी टालने के खिलाब केंदर पहुंच चुका है हाइकोट आज हाइकोट में होगी मामले की एहम सुनवाई पट्याला हाउस कोट के आदेश के खिलाब केंदर सरकार ने ची थी अपील हाई कोट ने चारों दोश्यों को जेल प्रशासन के साथ मोटस भेज दिया है और इस कबर पे ज़्यादा जानकारी के साथ हमारे समवादाता अमित दुबे हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए है अमित आप से जाना चाहेंगे कि जैसे कि एक तरिक को फासी होनी थी लेकिन नहीं हो पाई ऐसे में जो लगतर सुनवाई का जो मामला है वो तलता ही जा रहा है और आज हाई कोट में जो सुनवाई होनी है तो क्या कुछ अपडेट निकल के सामने आ सकती है दिखिस संडे के दिन विशेश सुनबाई हो रही है और आस बात ये है कि चार आरोपेट चार में से अब तक कि सी को फासी नहीं उपाई ऐसे में जिल लोगों का केस फास ट्रेक कोट में चला उसके बावजूद साथ साल के बाद अब तक किसी को फासी ना होना कहीं न कहीं कानून पे भी सवालिया निशान खड़े करता है यही खुज सौलिशी का जनरल टुशार महता जो है वो अपनी दलीले यहां पर सामने रखेंगे और सबसे बड़ी चीट की इन सरकार भी इस बात को मान नहीं है और यह में सुनवाई है कि आखिर का चारो को एक साथ फासी क्यों जी बिल्कुल लेकिन अमित जस तरीके से पट्याला हाई कोट ने ही मना कर दिया था और सफासी पे रोक लगा दी ती तो पट्याला हाउस हाउस कोट की तरब सभी कुस दलीले जरूर दी जाएंगी सबसे बड़ी चीज यहां पर है कि जिस तरह से चारो आरोपी एक एक करके प्रडिशन दायर करें इससे लंबा वक्त लग रहा है और यहीं सबसे बड़ी टेंशन है खास्ताव पर निर्वया के माबाप के लिए या जो लोग खास्तों पर इस आस में बैठे है कि निर्वय पर देखना वाली बात होगी कि आज जो तीन बज़े सुनवाई होनी उस पर कोई नई तारिक मिलती है या नहीं बहुत बहुत शुक्रिया अमित तमाम अपडेट के लिए तो आज पट्यला हाउस कोट के आदेश के खिलाफ किन सरकार ने अपील की है आज तीन बज़े सुनवाई होनी है मिर्वया बामरे से जुड़ी आज संड़े है इसे में एहम सुनवाई होनी है फासी टालनी के खिलाब किन सरकार हाई कोट पहुंच चुका है आपको बता दू कि एक नई तारिक का लोगों को इंतर्व